यह मक्खी एक्सरसाइज करके सिक्स पैक ऐप बनाना और लड़ने के लिए कुंफू कराटे सीख रही है। दरअसल इस मक्खी के अंदर एक आदमी की आत्मा है।
पुष्पराज मैं झुकेगा नहीं साला।
इस मक्खी की गर्लफ्रेंड अपने बॉस के घर जाती है, जो उसका फ़ायदा उठाना चाहता था। इस मूवी की कहानी की शुरुआत पप्पू हटेला नाम के एक व्यक्ति से होती है, जिसके पास बहुत पैसा था। उसके पास वो सब है जो उसे चाहिए। पप्पू औरतों को फंसाने में एक्सपर्ट था। एक मक्खी जो उसकी रातों की नींद खराब कर देती है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है, जहां पप्पू गोली चलाने की प्रैक्टिस कर रहा था। उसका हर शॉट निशाने पर होता है। इसके बाद एंट्री होती है कालिया की, जो उसका दोस्त था। कालिया पप्पू के पास एक बिजनेस डील लेकर आता है, लेकिन पप्पू इसमें इंटरेस्टेड नहीं होता। इसके बाद पप्पू का ध्यान वहीं प्रैक्टिस कर रही एक औरत पे जाता है और उसे पटाने के लिए वो ट्रेनिंग देने लगता है। जिसके बाद हमें क्यूटी पाई नाम की एक खूबसूरत लड़की दिखाई जाती है, जो अपना ज़्यादातर समय गहने या उसे रिपेयर करने में लगाती थी। वो अपना काम कर रही थी कि तभी बिजली चली जाती है। वो अपना बचा हुआ काम चांदनी रात में पूरा करने का फैसला करती है। इसी बीच क्यूटी पाई का एक पड़ोसी उसे पटाने की कोशिश करता है। तभी वो लड़का एक लकड़ी से टॉर्च बांधकर उस लड़की की तरफ फोकस करता है, जिससे वो अपना बचा हुआ काम पूरा कर लेती है। तभी वो लड़की एहसान फरामोश की तरह काम होने पर खिड़की बंद करके सो जाती है। अगले दिन उस लड़की का बॉस एक बर्थडे पार्टी रखता है, जहां वो अपने एक क्लाइंट से मिलता है। वो और कोई नहीं बल्कि उसी शूटिंग प्रैक्टिस वाली औरत का पति था। वो उसे पार्टी में पटाने की कोशिश करता है, लेकिन वो उसे मना कर देती है। तभी क्यूटी पाई की दोस्त ने उसे सुझाव दिया कि वो उसके बॉस के साथ एक मीटिंग करे ताकि उनकी कंपनी एक एनजीओ को फंड दे सके। इसके बाद क्यूटी पाई पप्पू के ऑफिस जाती है, जहां वो उसकी खूबसूरती पर मोहित होने लगता है। क्यूटी पाई उसे अपना प्रोजेक्ट बताती है,
लेकिन पप्पू क्यूटी पाई के प्यार में पड़ जाता है।
वो उसे बिना सोचे समझे दस लाख रुपए का चेक दे देता है, जिसे देख वो हैरान हो जाती है। थोड़ी देर बाद वहां से चेक लेकर निकल जाती है। वो उन पैसों से गरीबों में किताबें और जरूरी सामान बांटने लगती है। पप्पू जो अभी भी उसकी सुंदरता में खोया हुआ था, वो इस मौके का फायदा उठाना चाहता था। वो उसे कहीं घूमने चलने के लिए कहता है। वो दोनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं। तभी क्यूटी पाई को उसी रात वाले लड़के का मैसेज आता है, जो उसकी सुंदरता की तारीफ करता है। क्यूटी पाई उसे ना देखने का नाटक करती है। इसके बाद क्यूटी पाई से कंट्रोल नहीं होता और वो भी उसकी तरफ देखने लगती है। जैसे ही वो उसे देखती है, पप्पू को गुस्सा आ जाता है। तभी पप्पू उसे घर छोड़ने जाता है। वो गाड़ी रोकने के लिए कहती है क्योंकि उसे कुछ सामान खरीदना था। वो उसे जाने देता है, लेकिन चुपके से उसका पीछा करने लगता है। उसे रोमियो के साथ देखता है, जो उसे अच्छा नहीं लगता, क्योंकि अभी तक उसे किसी ने मना नहीं किया था। इसीलिए वो उन दोनों को अलग करने के बारे में सोचता है। एक रात क्यूटी पाई रोमियो को कॉल करके उसे बताती है कि वो उससे मिलना चाहती है। वो भी क्यूटी पाई से मिलने के लिए तड़प रहा था। वो दोनों एक दूसरे से बात करते हुए पैदल ही जाने लगते हैं। जैसे ही क्यूटी पाई अपने घर पहुंचती है, तभी एक सफेद कार आकर रोमियो को किडनैप कर लेती है। उन गुंडों को पप्पू हटेला ही भेजता है ताकि वो उसे क्यूटी पाई की जिंदगी से दूर कर सके। वो गुंडे रोमियो को एक खंडर में ले जाते हैं और उसे मारने लगते हैं। तभी वहाँ पप्पू हटेला की एंट्री होती है। तभी रोमियो उससे कहता है, जो भी क्यूटी पाई की तरफ आंख उठाकर देखेगा मैं उसकी आंखें फोड़ दूंगा। अब उसकी बात सुनने के बाद पप्पू को गुस्सा आ जाता है और वो उसे चाकू मार देता है, जिससे रोमियो की मौत हो जाती है। अगले ही पल क्यूटी पाई रोमियो को कॉल करके अपने दिल की बात बताना चाहती थी, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इनकी लव स्टोरी शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाती है।
तो रुको जरा, सबर करो।
पप्पू और उन गुंडों के जाने के बाद कुछ अजीब होने लगता है। रोमियो के शरीर से एक नीला प्रकाश निकलकर मक्खी के अंडे में जाने लगता है। अगली सुबह रोमियो की लाश सड़क के बीच में मिलती है और पुलिस का कहना था कि यह एक सड़क दुर्घटना है। क्यूटी पाई भी रोमियो को देखने उस जगह पर पहुंचती है। जो प्रकाश उस मक्खी के अंडे के अंदर गया था, वो मक्खी अंडे से बाहर निकलती है। यहाँ हमें पता चलता है कि वो मक्खी और कोई नहीं, बल्कि खुद रोमियो है, जो अपने खूनी से बदला लेने वापस आया है। शुरुआत में रोमियो को कुछ भी याद नहीं होता। वो उड़ने की कोशिश करता है, लेकिन वो उड़ नहीं पाता, क्योंकि उसके पंख अभी छोटे थे। वह अपना पंख फैलाता है और हवा में उड़ने की कोशिश करता है, तभी वह धीरे धीरे उड़ने लगता है। वो पानी में गिर जाता है और डूबने लगता है। वो मक्खी बुलबुलों के साथ खेलना शुरू कर देती है और उड़ना सीख लेती है। फिर एक चिड़िया उसे खाने के लिए उसका पीछा करने लगती है। वो मक्खी एक घर में घुस जाती है और शराब से भरी एक गिलास में गिर जाती है। वो घर किसी और का नहीं, बल्कि उसी पप्पू हटेला का था। उसे देखते ही मक्खी को अपनी बीती बातें याद आने लगती है। वो गुस्सा होकर तुरंत गिलास से बाहर निकल जाता है। वह उस पर हमला करने की कोशिश करता है। तब उसे पता चलता है कि वह मक्खी में बदल चुका है। तभी उसे क्यूटी पाई याद आने लगती है। वह उसे ढूंढने लगता है। जब वह इतने हफ्तों बाद क्यूटी पाई को देखता है तो दुखी हो जाता है। रोमियो उसकी नज़र में आने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन वह छोटा होने की वजह से क्यूटी पाई की नज़रों में नहीं आ पाता। क्यूटी पाई अपनी बहन को बताती है कि वो भी रोमियो से प्यार करने लगी थी। यह सुनकर मक्खी जोश में आ जाती है।
ए हे रहा नहीं जाता तड़प ही ऐसी है ना।
इसके बाद पप्पू क्यूटी पाई से मिलने जाता है। वो उसके करीब जाने की कोशिश करता है, तभी मक्खी वहां आ जाती है और उसके कान में घुस जाती है। अगले सीन में पप्पू आराम करने की कोशिश करता है। इसके बाद पप्पू क्यूटी पाई को अपने ऑफिस में बुलाता है और बिजनेस के सिलसिले में दिल्ली साथ चलने के लिए कहता है। तभी रात में मक्खी उसे चैन से सोने नहीं देती। सुबह क्यूटी पाई पप्पू को कॉल करके जल्दी एयरपोर्ट आने के लिए कहती है। पप्पू जल्दी से एयरपोर्ट के लिए निकलता है। तभी मक्खी ट्रैफिक ऑफिसर को परेशान करने लगती है, जिससे ट्रैफिक पूरी तरह जाम हो जाता है। पप्पू ट्रैफिक से बचने के लिए दूसरी कार से जाने लगता है। तभी मक्खी पप्पू पर हमला कर देती है, जिससे पप्पू का एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके बाद उसे उस मक्खी से खतरा महसूस होने लगता है। उसकी इन हरकतों से आसपास के लोग उसे पागल समझने लगते हैं। तभी क्यूटी पाई पप्पू से मिलने आती है। इसके बाद पप्पू एक साइकेट्रिस्ट के पास जाता है। साइकेट्रिस्ट उसे कहता है, ये तुम्हारा भ्रम है, दुनिया की कोई भी मक्खी ऐसा नहीं कर सकती। वो उसे शांत रहने के लिए कहता है। इसके बाद पप्पू उसी जगह पर जाता है जहाँ उसका एक्सीडेंट हुआ था। उसे वहाँ कुछ सबूत मिलते हैं, जिससे वो समझ जाता है कि ये उसका कोई भ्रम नहीं, बल्कि ये सच है, और वो समझ जाता है कि मक्खी उस पर कभी भी हमला कर सकती है। अगले दिन मक्खी ने देखा कि क्यूटी पाई रोमियो को याद करके रो रही है। तभी मक्खी उन आंसुओं से कुछ लिखती है, जिसे देखकर क्यूटी पाई हैरान रह जाती है। क्यूटी पाई उसे हाथ में उठाकर उससे पूछती है। वो मक्खी हाँ में सिर हिलाती है। अपनी मौत की सच्चाई बताता है। वो बताता है कि पप्पू ने ऐसा क्यूटी पाई के करीब आने के लिए किया। यह सुनकर क्यूटी पाई टूट जाती है। वह उस मक्खी को बदला लेने के लिए ट्रेनिंग देने लगती है। इसके बाद मक्खी ट्रेनिंग लेके पप्पू को मारने चली जाती है। तभी पप्पू मक्खी पर मच्छर मारने वाला स्प्रे कर देता है, लेकिन यह मक्खी विराट कोहली की फैन है और वो वहां से टस से मस भी नहीं होती और बाबा जी का ठुल्लू दिखाकर वहां से भाग जाती है। और जब पप्पू सो रहा होता है, मक्खी जले हुए सिगरेट से उसके कंबल में आग लगाने की कोशिश करती है। इस मक्खी की गर्लफ्रेंड अपने बॉस के घर जाती है, जो उसका फायदा उठाना चाहता था।
मक्खी ये देख गुस्सा हो जाती है और पप्पू को अपने नुकीले हाथों से घायल कर देती है। इसके बाद पप्पू एक आदमी के पास जाता है जो काला जादू जानता था। वो आदमी उसे बताता है कि वो मक्खी वास्तव में रोमियो है, जिसने अपनी मौत का बदला लेने के लिए दोबारा जन्म लिया है। फिर वो अनुष्ठान करके उस मक्खी को पकड़ने के लिए दो पक्षी बुलाते हैं। मक्खी बड़ी ही चतुराई से उन पक्षियों को मार देती है। इसके बाद पप्पू कार से ऑफ़िस जाने लगता है। तभी कमेंट में लिखो मक्खी बाबा की जय।
पुष्पराज मैं झुकेगा नहीं।
इसी के साथ पप्पू हटेला की अंतिम क्रिया यहीं समाप्त हो जाती है। ऐसी ही और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।